एक समान मिलिट्री सर्विस पेपर 9 नवंबर 2023 को फिर से सुनवाई होनी थी, लेकिन नहीं हुई। 9 नवंबर 2023 को चीफ जस्टिस का फेयरवेल था, इसलिए 9 नवंबर 2023 को सुबह 11 बजे ही जज साहब उठ गए। एडवोकेट जितेंद्र देव और राजीव बहल ने जोर दिया कि यह सैनिकों का मामला है जो काफी दिनों से लंबित और पार्टली हर्ड हो चुका है और पिछली तीन सुनवाइयों के दौरान जज महोदय बैठे ही नहीं, इसलिए दिवाली के बाद 18 की तारीख मांगी गई, लेकिन काफी जोर देने के बाद 21 नवंबर की तारीख मिली है। फिर फर्स्ट आवर में सुनवाई की मांग की गई तो रजिस्ट्रार ने कहा कि 21 तारीख को सुबह मेंशन कर देना। इस प्रकार मिल गई तारीख पर एक और तारीख। यह तारीखें कब तक मिलती रहेगी और कब तक जवानों को इन तारीखों से परेशान होना पड़ेगा, वो तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन आज का इंतजार पूरा नहीं हुआ। फिर मिलेंगे 21 नवंबर 2023 की अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.